एक्स्प्रीमेंट किया गया अमिरीका के एक आदमी को प्रिजेंट हाउस में मोत की सजा सुनाई गया उस मोत की सजा में उसे बताया गया कि तुम्हें एक एनाकॉंडा साप से डसवाया जाएगा हाला कि उस वेक्ति को फासी की सजा होने वाली थी किन्तु उसी प्लान को चेंज करके उन्होंने साप को डस्वाने का है उस विक्ति के सामने एक एना कॉंडा साप को लाया जाता है और धीरे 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 उस विक्ति के सामने उस साप को धीरे धीरे लाया जाता है और कुछी दूरी पर उस साप को रख दिया जाता है और उसका पूरा का पूरा जो चेहरा है वो सफेद कपड़े से कवर कर दिया जाता है और प्रिजेंट हाउस में वही प्लान चेंज करके उसके हाथ में दोसुई चुबा दी जाती है तक वो विक्ति खूमने लगता है धीरे धीरे वो विक्ति खूमने लगता है और जोर से खूमने लगता है सहीं डेड़ मिनीट बाद उस विक्ति की मौत हो जाता है और जैसे ही नीचे गिरता है तो उसे होस्पिटल में ले जाया जाता है हॉस्पिटल में पता चलता है कि उसकी मौत साप के दर्द के कारणा है जो साप देने वाला था उसकी मौत उस विचार से हुई जो जहर साप के दर्द से खतरनाग था उससे उसकी मौत हो था आपकी परिस्टिती आपको कभी बरबाद नहीं करती है आपकी मनिस्तिति, आपकी परिस्तिति से पहले आपको बर्बाद कर दोएं कई लोग जीस से पहले मेदान छोड़कर भाग जाते हैं और पीछे मुड़कर पलट पलट कर देखते हैं वो कभी इत्यास नहीं रिचते हैं मैं जीद, आप सबी के सपनों को सपोर्ट करता हूँ इसी तरीके से चनल को सेर करें सब्सक्राइब करें और हमेशा सपोर्ट